अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, मैं हूं मोहम्मद Moeen Zaman एडवोकेट और आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि report of Chemical Examiner in Narcotics cases, compliance of protocol and evidentiary value. इस वीलॉग में जो चीज़ें हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो ये होंगी कि Chemical Examiner की रिपोर्ट में एनालिसिस या टेस्ट की क्या अहमियत है, रिपोर्ट में किन चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी होता है, क्रिमिनल केसेस में Chemical Examiner की रिपोर्ट में शक पैदा होने से प्रोसिक्यूशन के मुकदमे पर क्या असर पड़ेगा। इसके अलावा हम रेलिवेंट लॉ को डिस्कस करेंगे और लाहौर हाई कोर्ट की लेटेस्ट जजमेंट की रोशनी में अपने इस टॉपिक को देखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसके पैरामीटर्स पर बात कर लेते हैं। एनालिसिस या टेस्ट के रिजल्ट्स की तफसीलात का जर्नल हेड से सिर्फ फिज़िकल एग्जामिनेशन और कंक्लूजन फराहम करता है। टेस्ट या एनालिसिस इस वक्त तक अहमियत का हामिल नहीं होगा जब तक रिपोर्ट रूल छः के तहत मतलूबा मालूमात फराहम ना करे। लिहाजा एक्ट और रूल्स के मकासद को पूरा करने के लिए रिपोर्ट के लिए कुछ चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी होता है। नंबर वन, मंशियात का टेस्ट और एनालिसिस होना चाहिए। नंबर टू, हर टेस्ट का रिज़ल्ट निकलना चाहिए। नंबर थ्री, इन टेस्ट के रिज़ल्ट्स के लिए टेस्ट प्रोटोकॉल को अप्लाई किया जाना चाहिए। ये एक सेटल प्रिंसिपल है कि प्रोटोकॉल एनालिसिस या टेस्ट का अंदरूनी पार्ट है, इसलिए क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का बुनियादी असूल है कि ज़्यादा पनिशमेंट वाले केसेस को ठोस एविडेंस के ज़रिए ही साबित किया जाना चाहिए ताकि फॉल्स इम्प्लीकेशन के अमकानात को रद्द किया जा सके। मज़ीद ये कि फ़ौजदारी कानून का गोल्डन प्रिंसिपल है कि शक पैदा करने वाली एक सिंगल सूरत में प्रोसिक्यूशन के मुकदमे की सदाकत को ख़त्म करने के लिए काफ़ी होगी, जिसका डायरेक्ट फ़ायदा मुलज़म को होगा। अब हम डिस्कस कर लेते हैं Rule six, the Control of Narcotics Substances Rules 2001, report of result of test or analysis. After test or analysis, the result thereof, together with full protocols of the test applied, shall be signed in quadruplicate and supplied forthwith to the sender as specified in form 2. अब हम अपने इस टॉपिक को लाहौर हाई कोर्ट की लेटेस्ट जजमेंट की रोशनी में देखते हैं। ये जजमेंट है 2023 LHC 39542। इसमें ये होल्ड किया गया था कि बतौर रिकॉर्ड पर ज़ाहिर की गई exhibit PG 125 forensic report के एहतियात से जांच पड़ताल इस बात की अक्कासी करती है कि इसमें रूल छः के तहत प्रोटोकॉल की तफसीलात कवायद के मुताबिक फ़राहम नहीं की गई हैं। अब तक ये तयशुदा कानून है कि अगर कोई रिपोर्ट इसमें बयान करने में नाकाम रही तो टेस्ट के लिए प्रोटोकॉल की तफसीलात गैर हतमी, नाकस और नाकाबिल एतबार होंगी।
इस सारी डिस्कशन से हम यही कंक्लूड कर सकते हैं कि मंशियात के केसेस में क्रिमिनल एग्जामिनर की रिपोर्ट एनालिसिस या टेस्ट में प्रोटोकॉल के बगैर एक सिंगल डाउट पैदा होने की सूरत में प्रोसिक्यूशन के मुकदमे की सदाकत को काफ़ी ख़त्म करने के लिए काफ़ी होगी। वीडियो को एंड तक देखने का बेहद शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।